Hello friends, welcome to my channel. आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि कैसे हम जो ये आपके सामने convex lens की चार्ट है उसे पूरी तरह याद कर सकते हैं बस एक सिंपल ट्रिक से। हमें टोटल ये छः पोजीशन ऑफ ऑब्जेक्ट के लिए हमें position of image, size of image और नेचर ऑफ इमेज याद करना है। तो चलिए हम चलते हैं कि कैसे हम इस पूरी चार्ट को याद कर सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं, मैंने आपके सामने एक convex lens ली है जिसमें मैंने मार्क किया है ओ से optical centre, F one focus, two F one, F two भी फोकस, टू एफ टू। आपको convex lens में हमेशा ध्यान देना है कि आपका एफ वन और टू एफ वन हमेशा लेंस के लेफ्ट साइड में होगा और एफ टू राइट साइड में। तो सबसे पहले चलिए हम चलते हैं हमारे जिस छः पोजीशन के लिए हमें पूरी चार्ट याद करनी थी उस छः पोजीशन को मार्क कर लेते हैं। तो जिसमें से हमारा सबसे पहला पोजीशन था इन्फिनिटी पर, तो हम यहाँ पे कर देते हैं वन नंबर इन्फिनिटी। दूसरा पोजीशन था हमारा बियॉन्ड टू एफ वन, तो हम कर देते हैं यहाँ पे सेकंड पोजीशन। थर्ड पोजीशन था हमारा एट टू एफ वन, तो यहाँ मार्क कर दीजिए थ्री। फोर्थ पोजीशन था हमारा two F one and F one के बीच में, तो यहाँ मार्क कर दिए हमने फोर। फिफ्थ पोजीशन था हमारा एफ वन पर, तो ये हो गया फिफ्थ। सिक्स पोजीशन था हमारा एफ वन एंड ओ के बीच में। तो आप सभी ने देखा हमने टोटल छः पोजीशन मार्क कर ली। अब इस छः पोजीशन के लिए हम पहले सीखेंगे कि हमारा इमेज का पोजीशन क्या होगा। तो हमें इधर अब उसे भी मार्क करना है वन टू थ्री। तो जैसे कि आपने यहाँ वन इन्फिनिटी से स्टार्ट किया है, टू थ्री फोर फाइव सिक्स एक सीक्वेंस में, सिमिलरली आपको इधर भी मार्क करना है। आपका वन स्टार्ट होगा एफ टू से, तो वन आ गया एफ टू पे, तो सेकेंड पोजीशन ये दोनों के बीच में ही आएगा। थर्ड यहाँ एफ टू एफ टू में, fourth position two F two के बाद, फिफ्थ पोजीशन हमारा इन्फिनिटी में। अब अगर इन्फिनिटी में बन गया है तो हमारा सिक्स्थ पोजीशन बनता है यहाँ पे लिखें। तो आपको बस इस तरह से नंबरिंग करना है, one two three four five and then six. आपको बस ये याद रखना है कि एफ टू से आपको नंबरिंग स्टार्ट करना है। तो ये बन गया हमारा, जितने भी मैंने रेड कलर से नंबर्स लिखे हैं ये बन गया हमारा पोजीशन ऑफ इमेज। जैसे जब ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे है तो हमारा पोजीशन ऑफ इमेज है एट एफ टू। जब हमारा ऑब्जेक्ट है बियॉन्ड टू एफ वन तब हमारा बन रहा है between F two and two F two. जब हमारा ऑब्जेक्ट है टू एफ वन पे तब हमारा बन रहा है टू एफ टू पर। जब हमारा है ऑब्जेक्ट टू एफ वन और एफ वन के बीच में तब इमेज बन रहा है हमारा बियॉन्ड टू एफ टू। उसी तरह जब हमारा पोजीशन है एट एफ वन तो हमारा इमेज बन रहा है इन्फिनिटी पे, इसलिए मैंने इसे दूर रखा है, लाइन पे नहीं। सिक्स, जब हमारा ऑब्जेक्ट है ऑप्टिकल सेंटर और एफ वन के बीच में तब हमारा बन रहा है on same side behind the object. इस सिक्स्थ पोजीशन के पीछे ये कहीं पे भी बन सकता है, इसलिए मैंने इसे सिक्स दिया। तो देखा हमने कैसे बस नंबरिंग करके पोजीशन ऑफ इमेज फाइंड कर ली। अब आते हैं नेचर ऑफ इमेज पर, या यस नेचर ऑफ इमेज पर। तो नेचर ऑफ इमेज भी याद करने के लिए आपको कोई दिक्कत नहीं। आपने देखा कि one two three four five एक जगह पे है, आपको यहाँ पे जो भी बना है ये बनता है हमेशा रियल। और देखिए मैंने ये इसे ऊपर लिखा था, इसे नीचे, क्योंकि ये इन्वर्टेड इमेज बनता है। तो यहाँ से वन टू फाइव नंबर में आपका बनेगा रियल एंड इन्वर्टेड, और सिक्स्थ नंबर पोजीशन पे आपका बनेगा वर्चुअल एंड अपराइट। तो देखा हमने नेचर ऑफ इमेज भी जान लिया। अब हम आते हैं साइज ऑफ इमेज पे। तो साइज ऑफ इमेज याद करने के लिए आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप देख रहे हैं कि ये नंबर कैसे इंक्रीजिंग ऑर्डर में वन टू से बड़ा है, थ्री टू से भी बड़ा है, तो इस तरह से ये नंबर बढ़ते जा रहे हैं। इसका मतलब हमारा साइज ऑफ इमेज भी नंबर के हिसाब से बढ़ते जाएगा। लेंस के बहुत सामने में है वन नंबर, इसलिए ये बन जाता है हमारा हाईली डिमिनिश्ड, मतलब बहुत ही छोटा। सेकेंड पोजीशन इससे थोड़ी सी बड़ी है, इसीलिए इसे हम बोलते हैं डिमिनिश्ड। थर्ड नंबर ध्यान दीजिए कि थर्ड नंबर जो है वो टू एफ टू में बना है और यहाँ पे ये टू एफ वन में ही था, मतलब पोजीशन दोनों का सेम है, जिसका मतलब कि थर्ड नंबर जो होगा ऑब्जेक्ट वो सेम साइज का होगा। उसके बाद आते हैं फोर्थ, अब इससे भी बड़ा, तो अब जब सेम साइज हो गया तो अब तो हम उसे डिमिनिश नहीं बोल सकते, अब हम उसे बोलेंगे मैग्नीफाइड। तो फोर्थ में मैग्नीफाइड। फिफ्थ इन्फिनिटी पे आ जा रहा है, अब इन्फिनिटी में कितने बड़े बनेंगे हमें तो नहीं पता, इसलिए फिफ्थ में हो जाएगा हाईली मैग्नीफाइड। फिर आते हैं सिक्स्थ, सिक्स्थ नंबर पोजीशन पे हम बोलते हैं मैग्नीफाइड, क्योंकि ये इस ऑब्जेक्ट के बिहाइंड कहीं पे भी बन सकता है, इसीलिए इसे हम मैग्नीफाइड बोलते हैं, ना कि हाईली मैग्नीफाइड। तो आपने देखा जैसे नंबर इंक्रीज हो रही है वैसे आपकी साइज भी इंक्रीज हो रही है। तो आपने देखा बस एक नंबरिंग करके हमने पूरी की पूरी टेबल याद कर ली। अगर दोस्तों आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दे, सब्सक्राइब कर दे और अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर करें ताकि उन्हें भी फ़ायदा हो, और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएँ कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो।